This case is on conditional transfers. So the basic facts are कि जो Co-operative Housing Society है इस केस में, उसकी जो मेंबरशिप है वो बहुत ही एक्सक्लूसिव मेंबरशिप है और इसके मेंबर्स जो हैं वो सिर्फ पारसी कम्युनिटी के लोग ही हो सकते हैं और इसकी जो मेंबरशिप है वो सिर्फ पारसी कम्युनिटी के लोगों के लिए है और मेंबरशिप को रेगुलेट करने के लिए बाई लॉज हैं। तो यहाँ पर जो मेन डिस्प्यूट है कि यहाँ पर एक जो कंडीशन है कि इस हाउसिंग सोसाइटी में कोई भी फ्लैट्स या प्रॉपर्टी अगर किसी एग्जिस्टिंग पारसी पर्सन की है तो वो उस प्रॉपर्टी को सिर्फ पारसी पर्सन को ही सेल कर सकता है। So any transfer that is taking in the case where the transfer is to a person who does not belong to Parsi community is barred. So what is basically जो इशू यहाँ पर ये है कि जो सोसाइटी के बाईलॉज हैं वो ये कहते हैं कि इस सोसाइटी की मेंबरशिप जो होगी सिर्फ पारसी कम्युनिटी के लिए होगी और इस कोऑपरेटिव सोसाइटी में जो प्रॉपर्टी है उसको अगर कोई सेल करना चाहता है तो वो सिर्फ पारसी कम्युनिटी के मेंबर को ही सेल कर सकता है। तो वेदर जो ये जो क्लॉज है सेल का to a person belonging to Parsi community, ये एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन है या पार्शियल रिस्ट्रेन है, ये यहाँ पर मेन इशू है। सो तो यहाँ पे कोर्ट ने ऑब्जर्व किया है कि this is a partial restraint and not absolute restraint and partial restraints are completely valid. So what the court has said कि एज पर Section 10 अगर कोई कंडीशन एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन पर है वो वॉइड होगी और वो इनवैलिड भी होगी। हाउएवर यहाँ पर जो रिस्पोंडेंट, इस केस में जो रिस्पोंडेंट है वो इस सोसाइटी का मेंबर तब बना जब उसके फादर की डेथ हुई and then he subscribe to the bylaws. उसने कम्प्लीटली जो बाईलॉज सोसाइटी के एक्सेप्ट किए और इसीलिए जो सिमिलर रिस्ट्रिक्शन उसके फादर पे थी वो उस पर भी इम्पोज्ड हैं। इसीलिए अब यहाँ पर रिस्पोंडेंट टू जो है अगर वो अपनी प्रॉपर्टी किसी पर्सन को सेल करना चाहता है तो वो पर्सन सिर्फ पारसी कम्युनिटी का हो सकता है, मगर यहाँ पर रिस्पोंडेंट टू wanted to sell the property to person outside, outside the Parsi community. So यहाँ पे ये कंसीडर हुआ कि जो बाईलॉज हैं वो ही इस केस में प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र को रेगुलेट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे ट्रांसफ़र ऑफ मेंबरशिप नहीं हो सकती, क्योंकि सोसाइटी जो यहाँ पे बनाई गई थी वो पारसी कम्युनिटी के लिए थी, और क्योंकि नॉन पारसी पर्सन इस सोसाइटी का मेंबर नहीं हो सकता तो प्रॉपर्टी उसको सेल भी नहीं करी जा सकती। सो, इस केस में अगर मैं क्रक्स में कहूँ तो ये, ये कहा जा सकता है कि ये जो कंडीशन थी sale to a person who is not belonging to Parsi community was a partial restraint, क्योंकि within the Parsi community he can sell it to anyone because anyone can become member of the society and can purchase the property. However, if a person is not belonging to the Parsi community, he cannot become member of the society, hence the property cannot be sold to him. So, so जो यहाँ पे कंडीशन इम्पोज है वो एक पार्शियल रिस्ट्रेन है, ना कि absolute restraint. So being partial restraint, the condition is absolutely valid.